तो फ्रेंड अगर आपने अपने फ़ोन में ये तीन सेटिंग ऑन करके नहीं रखी तो फ्रेंड मैं गारंटी के साथ सौ परसेंट कह सकता हूँ कि श्योर हूँ कि आपका मोबाइल कोई भी बंदा हैक कर सकता है, ठीक है। तो ये आपको मैं पहले बता देता हूँ कि हमेशा इन तीन सेटिंग को ऑन करके ही रखें। अगर ये तीन सेटिंग आपने अपने फ़ोन में ऑफ़ कर दी तो कोई भी बंदा, ठीक है, आप इतने बड़े हैकर हैं, कोई भी बंदा, ठीक है, छोटे से छोटे भी बंदा आपके फ़ोन को हैक कर सकता है, आपके फ़ोन की स्क्रीन कास्ट अपने फ़ोन पे देख सकता है फ्रेंड, ठीक है। क्योंकि अगर आप कहीं से भी, मैं आपको पहली बात बता देता हूँ, अगर आप कहीं से भी कोई फ़ोन ख़रीदते हो तो वो कंपनियाँ आपके फ़ायदे के लिए उसमें कुछ सेटिंग बनाती हैं, ठीक है, और उस फ़ायदे के बाद अगर आपको उस सेटिंग से बेनिफिट होता है तो उस सेटिंग को बंद भी कर देते हैं, ठीक है। अगर उस सेटिंग को बंद कर देते हैं सही है, ठीक है, अगर आप उस सेटिंग को बंद कर देते हैं तो सही है, ठीक है, लेकिन कुछ सेटिंग ऐसी होती हैं जिन्हें ऑन रखना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। अगर आप उन सेटिंग को बंद कर देते हैं तो आपका फ़ोन हैक हो जाता है। तो आज ऐसे ही तीन सेटिंग के बारे में बताऊंगा जिनसे कि अगर आप इन्हें बंद कर देंगे तो आपका फ़ोन हैक हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स, सौ परसेंट हैक हो सकता है। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि ये आपके अपने फ़ोन में तीन सेटिंग हमेशा ऑन रहनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको कंपनी के फ़ोन कोई भी बना के देती है, ठीक है, उसमें सिक्योरिटी का ऑप्शन होता है, ठीक है, उस सिक्योरिटी का ऑप्शन आपके हाथ में होता है, क्योंकि कंपनी का कहना है कि आपका फ़ोन है और उसकी सिक्योरिटी, ठीक है, उसकी सिक्योरिटी आपके ही हाथ में है, ठीक है, उसे आप जैसा बना सकते हो फ़ोन को वैसा बन जाएगा, ठीक है। अगर आप उस फ़ोन पे सिक्योरिटी नहीं लगाते और वो सेटिंगों को हमेशा बंद करके रखते हैं तो आपका फ़ोन हैक होना ही होना है, और इसके लिए आप किसी को कुछ कह भी नहीं सकते, ठीक है। आपको पता भी नहीं चलेगा, आपके फ़ोन के अंदर ऐसे ऐसे ऐप और ऐसे ऐसे वायरस घुस के आ जाएंगे, ऐसे ऐसे आपके अंदर लिंक भेजे जाएंगे जिनसे आपका सारा डेटा फ़ोन का दूसरे फ़ोन में स्क्रीन कास्ट होगा। आप आपको पता भी नहीं होगा कि आप क्या कर रहे हैं, ठीक है, और वो बंदा आपको जो भी कर रहे हैं वहाँ पे दिखाई देगा उस बंदे को कि ये बंदा अपने फ़ोन में फ़िलहाल ये कर रहा है करके। ऐसे ऐसे ऐप हैं, ऐसे ऐसे फंक्शन होते हैं, ठीक है फ्रेंड, जिनका आपको पता भी नहीं होगा। इसीलिए आपको हमेशा अपने फ़ोन की इन तीन सेटिंग का ध्यान रखना होगा कि कहीं मेरा फ़ोन कोई बंदा हैक तो नहीं कर रहा है। और हाँ फ्रेंड, मैं ऐसे ही technical video, नए नए नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए लाते रहता हूँ, तो आप मैं अपने और वीडियोज ऊपर आई बटन पे दे दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं, ठीक है। पूरी वीडियो देखें, इसको स्किप ना करें, और आई बटन पे मैं और technical video भी दे दूंगा, तो आप वहां जाके और वीडियोज भी देख सकते हैं। तो वीडियो को, इस video को पूरी देखें और कहीं पे भी स्किप ना करें, क्योंकि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ कि आपने क्या करना है, ठीक है।
और हाँ, video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप इस video को स्किप करेंगे तो आप बिल्कुल भी नहीं समझ पाएंगे, इसीलिए आप video को लास्ट तक देखें, ठीक है। और स्टेप बाय स्टेप मैं जो बता रहा हूँ उसे समझें। और दूसरी बात, ठीक है, मैं आपको video के लास्ट में कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, आप उनका मुझे कमेंट में उत्तर ज़रूर दे दें कि आपको अगली टॉपिक पे मैंने बता रखा है, कुछ बातें बता रखी है, आप उसका मुझे आंसर कमेंट में दे दें। तो दोस्तों सबसे पहले अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको अपने, ठीक है, सेटिंग पे जाना है, ठीक है, फ़ोन की सेटिंग पे चले जाना है। फ़ोन की सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा गूगल, ठीक है, सबसे लास्ट पे दिखाई देगा गूगल, या फिर आपके कहीं भी हो सकता है, मेरे लास्ट में है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका भी लास्ट में हो, ठीक है, आपका कहीं और भी हो सकता है। तो सबसे पहले आपने अपने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आप मैं बताऊँगा आपको क्या करना है, ठीक है। वेट, ठीक है, गूगल खुल रहा है। तो ठीक है, जैसे ही हम अपने गूगल पे जाएंगे वैसे गूगल पे नहीं, सेटिंग वाले गूगल पे जाना है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने गूगल पे चले गए जहाँ से सर्च करने के लिए आता है, ठीक है। यहाँ से आप सेटिंग वाले गूगल पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद आपको एक चीज़ दिखाई देगी, सिक्योरिटी, ठीक है। सबसे पहले आपने जो करना है सिक्योरिटी पे क्लिक करना है, ठीक है। सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे अब मैं आपको बताऊंगा क्या करना है। आपने सबसे पहले यहाँ पे जाना है, ठीक है, गूगल प्ले प्रोडक्ट, यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। इसे खुलने के बाद आपके सामने कुछ यहाँ इस तरह का दिखाई देगा। सबसे पहले आपने यहाँ पे सेटिंग पे जाना है और इस सेटिंग पे जाने के बाद अब मैं आपको बता दूं, ये सेटिंग हमेशा ऑन रहनी चाहिए। जैसे अभी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि ये सेटिंग ऑन है, तो आपकी भी इसी तरह सेटिंग ऑन रहनी चाहिए। ये सेटिंग को ऑफ करके बिल्कुल भी ना रखें, क्योंकि अब मैं बताता हूँ इस सेटिंग से होता क्या है, ठीक है। एक्चुअली इस सेटिंग से होता क्या है मैं फ्रेंड मैं बताता हूँ। इस सेटिंग से अगर आपके फ़ोन में कोई ऐसा ऐप या कोई ऐसा वायरस घुस जाता है, ठीक है फ्रेंड, ऐसा ऐप या ऐसा वायरस घुस जाता है, ठीक है, तो फ्रेंड यहाँ से, ठीक है, पहले बात अगर ये सेटिंग ऑन है तो नहीं घुसेगा। अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग ऑफ है, ठीक है, तो श्योर है कि यहाँ पे आपका वो वायरस घुस सकता है, ठीक है। अगर ये ऑन रही तो वो वायरस नहीं घुस सकता या वो ऐप्स नहीं घुस सकते, ठीक है। कोई भी ऐसा अननोन पर्सन या कोई भी बंदा आपके पे वो ऐप नहीं भेज सकता या फिर यहाँ पे वो ऐप नहीं रह सकता अगर ये सेटिंग ऑन है तो वायरस भी नहीं घुसेगा, ठीक है। क्योंकि वायरस अगर घुस गया फ़ोन पे ऐसा कोई, ठीक है, या कोई ऐसी लिंक भेज दी जिससे कि आपने उस लिंक पे क्लिक किया और आपका सारा बायोडाटा उस बंदे के लैपटॉप में उस बंदे के फ़ोन में चले गया और सारी चीज़ें आपके वहाँ स्क्रीन कास्ट हो रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमेशा ध्यान रखिए कि ये सेटिंग बंद रहनी चाहिए, ठीक है। यहाँ से बैक आने के बाद यहाँ पे आप आपको दिखाई देगा, ठीक है, यहाँ पे दिखाई देगा ये रिफ़्रेश करने का निशान, क्योंकि आप सभी को पता है इस टाइप का रिफ़्रेश का ही निशान होता है, ठीक है। आपने इस पर क्या करना है, इसे रिफ़्रेश कर देना है। आप बताता हूँ इसे रिफ़्रेश क्या इससे करने से क्या होगा। इससे रिफ़्रेश करने से अगर वो कोई ऐसा ऐप अगर आपके फ़ोन में है या कोई ऐसा वायरस आपके फ़ोन में है तो वो वायरस तुरंत ही आपके फ़ोन से डिलीट हो जाएगा या डिजेबल हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। वो फ्रेंड आपके यहाँ पे वो वायरस नहीं रहेगा, तो इसे एक बार रिफ़्रेश ज़रूर करें, ठीक है, या आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई पहली सेटिंग, ठीक है।
अब आपको यहाँ से मैं बता देता हूँ, बैक आ जाना है, ठीक है। यहाँ से बैक आने के बाद अब इधर ही आपको बता रहा हूँ, गूगल पे ही है दूसरी सेटिंग भी। दूसरी सेटिंग में अब आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है, बता तो यहाँ पे दिखाई देगा डिवाइस कंटेंट्स, ठीक है, आपको इस पे कर देना है क्लिक, ठीक है, ये रहा, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन देगा, ठीक है, ध्यान से देखना फ्रेंड। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन देगा, पहला एंड्रॉयड ऑडियो, दूसरा, ठीक है, मीडिया कंट्रोल से, तीसरा देगा डिवाइस, ठीक है। इन तीनों में से आपको चूज करना है दूसरे नंबर वाला डिवाइस कंट्रोल से। डिवाइस कंट्रोल से का मतलब आप समझते ही होंगे कि कोई बंदा आपके फ़ोन को, ठीक है, अपने में कंट्रोल करके देख रहा है, ठीक है, इसलिए आप इस पर क्लिक कर देंगे सबसे पहले, ठीक है। इस सेटिंग के यहाँ पे देख रहे हैं आप ऑन है तो इसे ऑन ही रहने दें, ठीक है, ये ऑन करने के लिए ही है, ठीक है, आप इसे ऑफ बिल्कुल ना करें। और इसको अब मैं आपको विस्तार पूर्वक बता दूंगा कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। पहले आपको मैं पढ़ के बता देता हूँ कि क्या लिखा है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है you can prevent other device from controlling media that streaming on your cast device, open the Google Home app, then go to setting and turn off sharing controls, ठीक है। इसका मतलब अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे किसी बंदे ने आपके फ़ोन को अपने में स्क्रीन कास्ट करने के लिए कोई ऐप डाला, ठीक है, वो ऐप डाला और वो बंदा इसमें अपने यहाँ से शेयर करके इसकी स्क्रीन को अपने में शेयर करना चाहता है और देखना चाहता है, ठीक है। अगर ये सेटिंग ऑन है तो वो बंदा बिल्कुल आपके यहाँ पे ऐप कोई डालेगा होगा ही नहीं, ठीक है। अगर ये ऑफ़ कर दी उसने, ठीक है, उसके बाद भी आपको सूचित किया जाएगा, ठीक है, कि आपके ये कोई बंदा आपके में अपनी स्क्रीन कास्ट के लिए आपके डिवाइस में कुछ ऐप डाल रहा है और अपने में शेयर कर रहा है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे सूचित करेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि अगर ये सेटिंग ऑन है तो नहीं होगा, अगर सेटिंग ऑफ है तो हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए वो अपना बन, वो बंदा नहीं कर सकता या फिर ऐसा कोई ऐप आपके में नहीं आ सकता, ठीक है। बिना इसके सेटिंग के अगर वो ऐप बंदे ने कोई फोल्डर में डाल भी दिया हो, कोई ऐसी गुप्त फोल्डरें होती हैं अंदर, ठीक है, जिनमें बंदे आजकल बहुत सारे ऐप डाल लेते हैं और फ़ोन हैंग करने के बारे में सोचते हैं, और गुप्त वो फोल्डर रख लिया हो और वो ऐप वहाँ पर सेव कर लिया हो और उसके बाद वो शेयर करना चाह रहा हो कि इसकी स्क्रीन में अपने में देख सकूँ, तो अगर ये सेटिंग आपके में ऑन है तो वो बिल्कुल भी वो फोल्डर नहीं चलेगा और आपको सूचित कर दिया जाएगा, वो फोल्डर डिलीट हो जाएगा, ठीक है, और आपको पता चल जाएगा और स्क्रीन कास्ट उसके फ़ोन में नहीं हो पाएगा। इसीलिए इसे ऑन रखें कि ताकि आपकी स्क्रीन कास्ट इस वहाँ पे शेयर ना हो सके, वो बंदा आपके फ़ोन में कुछ भी करेगा, ठीक है, तो आपको पता चल जाएगा कि इस बंदे ने यहाँ पे ये ऐप छिपा के रखा है, तो वो ऐप काम नहीं करेगा, वो यहाँ से वहाँ जो इससे पहले सेटिंग बताई थी वो डिलीट कर देगा। और अगर उस सेटिंग को ऑफ होने के बाद भी अगर ये सेटिंग ऑन है तो आपको सूचित कर देगा कि ये आपके में, ठीक है। तो अब जो इसकी तीसरी सेटिंग है, ठीक है, ये तीसरे सेटिंग में कुछ नहीं होना है। अब इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ इसमें करना नहीं है, इसमें सिर्फ आपको अपडेट करना है और अपने फ़ोन में चेक करना है कि आपके फ़ोन में कोई ऐसी अननोन पर्सन ने कोई ऐसा ऐप या फिर कोई बंदे ने ऐसा कुछ डाल तो नहीं दिया या फिर ऐसा कोई ऐप वायरस या कुछ घुसा तो नहीं है, सारी डिटेल इसमें देगा। वो अपडेट करके वो सारे जो भी आपके बंदे कोई अननोन पर्सन ने कोई ऐप डाला है, वो अननोन पर्सन का कोई इसमें वायरस घुस चुका है तो वो अपडेट करके सारे ऐप डिलीट कर देगा यहाँ से, ठीक है। और आपको सूचित हो जाएंगे, आपको पता चल जाएगा, ठीक है, कि फ़ोन अगर अपडेट हो, यहाँ से आपको अपडेट होता रहा है तो फ्रेंड आपका वो वायरस डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैं बताता हूँ यहाँ आपको आना कैसे है। सबसे पहले सबसे पहले आपको सिक्योरिटी पे जाना है, ठीक है। सिक्योरिटी पे जाने के बाद आपने यहाँ से जाना है सिक्योरिटी अपडेट में, यहाँ पे जो लिखाई दिखाई दे रहा है, ठीक है, सिक्योरिटी अपडेट में जाना है। तो आपने इस पे सिक्योरिटी अपडेट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इस तरह का इंटरफेस दिखाई देने के बाद यहाँ पे लिखा दिखाई देगा चेक फॉर अपडेट, ठीक है। अपडेट पे आपने क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे ये चेक करेगा कि कोई ऐसा अननोन पर्सन या कोई ऐसे बंदे ने आपके फ़ोन में ऐसा कोई वायरस डाला तो नहीं था या फिर आपके फ़ोन में ऐसा कोई है तो नहीं। तो ये अपडेट होने के बाद वो सारे ऐप को इंस्टॉल कर देगा, ठीक है, अनइंस्टॉल कर देगा, सॉरी, उस ऐप को डिजेबल कर देगा, ठीक है, जिससे कि वो सेटिंग या जो भी सेटिंग बनाई गई है वो सारे डिजेबल हो जाएंगी और आपके फ़ोन में वो वायरस वहीं पे या वो डाटा जो लिंक है या फिर वो डाटा चुराने के लिए जो लिंक है या वायरस है या फिर कोई ऐप है वो बिल्कुल ही डिजेबल हो जाएंगे और आपका फ़ोन अपडेट रहेगा। तो इन तीन चीज़ों का हमेशा आपने ध्यान रखना है, ठीक है। इन तीन चीज़ों का आपने हमेशा ध्यान रखना है और फ़ोन अपडेट यहाँ से करते रहना है। फ़ोन अपडेट नहीं, सॉरी, सिक्योरिटी अपडेट यहाँ से आपने करते रहनी है, ठीक है। हमेशा इन तीन चीज़ों का ध्यान रखें। अगर आपके तीन चीज़ों आपके फ़ोन में हमेशा, ठीक है, अगर हैं, ठीक है, ये ऑन है सेटिंग, तो आपका फ़ोन कभी भी कोई हैक नहीं कर सकता, ठीक है। अगर ये सिक्योरिटी बंद है तब तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपका फ़ोन कोई भी हैक कर सकता है। तो हमेशा ध्यान रखें कि ये तीनों सेटिंग आपके फ़ोन में ऑन होनी चाहिए। और हाँ फ्रेंड, अगर आप मैं आप लास्ट में आपको मैंने तीनों सेटिंग के बारे में बता दिया, लास्ट में कुछ तीन बातें जो आपको मैं बताने वाला हूँ अब। तो फ्रेंड मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, अगर कि आपको ये video में आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, सजेस्ट करें कि आपको अगली video किस टॉपिक पे देखनी है, ठीक है। अभी मैंने आपको जो दो इस video में आपको बता रखा है मैंने कि सिक्योरिटी, अपने फ़ोन की सिक्योरिटी, आपका फ़ोन कैसे हैक हो सकता है, ठीक है। इसलिए अगले जो video में आपको बताऊंगा कि आपका whatsapp कैसे हैक हो सकता है, आपका जो फेसबुक किसी और बंदा कैसे चला रहा है, वो कैसे हैक होता है, ठीक है, कौन बंदा उसे हैक कर रहे हैं, ऐसी सारी डिटेल आपको मैं बताऊंगा whatsapp के बारे में, Instagram के बारे में, ठीक है, और फेसबुक के बारे में। तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको किस टॉपिक पे video देखनी है, किस टॉपिक पर आप video देखना पसंद करोगे। तो जल्दी ही मुझे ये बताएं कि अगली video किस टॉपिक पे लानी है, कौन से टॉपिक पे लानी है, कि आपको कौन सा टॉपिक पसंद है, ठीक है। आप अगर इस video में प्यार दोगे, इस video को लाइक करोगे, शेयर करोगे, तो मुझे कमेंट करके बताना कि अगली video में whatsapp पे लाऊं या फिर फेसबुक पे लाऊं या इंस्टाग्राम पे लाऊं, इन तीनों में से एक पे लाऊंगा। मैं बताऊंगा कि आपका इंस्टाग्राम या फेसबुक या फिर व्हाट्सअप कोई हैक कैसे कर सकता है, ठीक है, कैसे वो हैक कर देगा अगर ये सेटिंग आपके में ऑन रही तो मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। आप मुझे कमेंट करके बता दें कि आपको कौन से टॉपिक पे देखनी है। Thank you friend.